जय श्री कृष्णा, आज मैं आपको परफेक्ट मिल्क पाउडर की गुलाब जामुन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। कभी कभार ना गुलाब जामुन फ्राई करते वक्त बिगड़ जाते हैं, तो यदि आप इस रेसिपी को फॉलो करके बनाएंगे तो I am damn sure कभी आपके गुलाब जामुन है ना वो फ्राई करते वक्त कभी फटेंगे नहीं और वो एकदम नरम जैसे हलवाई बनाते हैं ना वैसे ही बनेंगे। वैसे आप खुद देखिए, गुलाब जामुन बाहर से एकदम नरम है और अंदर से जाली भी बनी है, जिससे गुलाब जामुन के भीतर तक चाशनी अच्छे से सोख हुई है। मेन बात ये कि आप रेसिपी को ना ध्यान से देखिए और ध्यान से इसे सुनिए, क्योंकि बहुत सारे टिप्स और ट्रिक्स बताए हैं, तो गुलाब जामुन बनाते वक्त आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। सबसे पहले हमें मिल्क पाउडर का मावा या फिर खोया बना लेना है। पैन में आधा कप इतना दूध है वो शामिल करेंगे। इसमें एक बड़ा चम्मच इतना घी ऐड करेंगे, आधा चम्मच इतनी चीनी डालेंगे। तो पहले इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी तक मैंने गैस को ऑन नहीं किया है। अब इसमें एक कप इतनी मिल्क पाउडर है वो डालेंगे। कोई भी ब्रांड की आप मिल्क पाउडर ले सकते हैं। पहले इन सारी चीज़ों का हमें अच्छी तरह से मिला लेना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना बने और पकाते वक्त हमें आसानी हो जाए। मिक्स होने के बाद ही इसे मैं धीमी आंच पर रखकर पकाने वाली हूँ, तो स्लो फ्लेम ही होनी चाहिए। तो इसे हम चम्मच से या फिर इस तरह से स्पैचुला से हमें इसे चलाते हुए पका लेना है। धीरे धीरे गाढ़ा बनना स्टार्ट होगा। तो गुलाब जामुन के लिए ना नरम मावा बनाते हैं, खास करके जो हरियाली मावा रहता है ना वो मावा यूज़ किया जाता है। देखिए अब मावा धीरे धीरे इकट्ठा होने लगा है और आप देख सकते हैं इसके साइड्स में कुछ भी नहीं लगा है। इसे थोड़ा और एक दो मिनट के लिए पका लेते हैं। बहुत ही अच्छे से बन गया है, तो इसमें कोई लम्स भी नहीं दिख रहे हैं। मावा बनकर रेडी है। तो मैं चूल्हे को कर लेती हूँ बंद। फिलहाल ये गर्म है तो थोड़ा ठंडा होने देंगे, तब तक चाशनी बना लेते हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप इतनी चीनी ली है जिसे अब बर्तन में डालेंगे। इसमें अब जाएगा दो कप इतना पानी। इसी के साथ दो हरी इलायची है वो भी डाल रही हूँ। तो बस तेज़ आंच पर रखकर चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। गुलाब जामुन की जो चाशनी रहती है ना वो बहुत ही सिंपल रहती है। इसमें एक तार चाशनी हमें नहीं बनानी है, बस इसमें दो तीन बार उबाल आ जाए इतना ही हमें इसे पका लेना है। अगर चाशनी बहुत गाढ़ी बनती है गाइस तो गुलाब जामुन चाशनी को सोक नहीं करेंगे। तो बस यहाँ पर हमारी चाशनी रेडी है। तो मैं चूल्हे को कर लेती हूँ बंद। अब इसमें ना एक चम्मच इतना रोज़ वाटर है वो डाल रही हूँ, या फिर आप इसमें केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं जिससे बहुत अच्छा अरोमा आता है। तो इसे हम रखते हैं साइड में। अब गुलाब जामुन बना लेते हैं। मावा भी अभी ठंडा हो चुका है तो इसे मैं प्लेट में निकाल रही हूँ। इसे थोड़ा नरम करना है, मतलब कुछ मिनट के लिए ना अपने हाथों से इसे मैश करेंगे, क्योंकि इसमें थोड़े भी दाने रहेंगे ना तो वो गुलाब जामुन बनाते वक्त थोड़े क्रैकी बन सकते हैं। तो इसे थोड़ा अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। ये परफेक्ट है, ना ज़्यादा ड्राई है ना ज़्यादा सॉफ्ट है। सो अब इसमें हम पाव चम्मच इतना बेकिंग पाउडर है वो डालेंगे, जिससे गुलाब जामुन अच्छे से फूलेंगे। पाव चम्मच इतनी इसमें इलायची पाउडर है वो डाल रही हूँ। आधा चम्मच यहाँ पर मैंने रोज़ वाटर लिया है जिसे मैं बेकिंग पाउडर में डाल रही हूँ, मतलब ये दोनों काम करेगा।
बेकिंग पाउडर को फुलाने के लिए भी और थोड़ा रोज़ वाला फ्लेवर भी आएगा। तो बाइंडिंग के लिए एक बड़ा चम्मच इसमें मैदा डालेंगे। अगर मैदा नहीं है तो इसके जगह आप एक बड़ा चम्मच गेहूँ का आटा भी डाल सकते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करना है। तो बेकिंग पाउडर इसमें अच्छे से मिक्स होना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके गुलाब जामुन है वो अच्छे से फूलेंगे। यहाँ पर अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा ड्राई हुआ है तो आप इसमें थोड़ा सा ही पानी या फिर दूध मिला सकते हैं। इसे अब हम ज़्यादा भी नहीं गूंथेंगे, तो हमें इसे समान हिस्सों में डिवाइड करना है। अब फटाफट इसे गोल शेप देंगे। तो इसे हम पहले हथेली में रखेंगे बीच में इस तरह से, और दोनों हथेली के बीच में रखकर इसे हमें गोल शेप देना है, जिसे परफेक्ट गोलाकार में बाइंड होते हैं। ध्यान इस बात का रखें इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर मैंने गुलाब जामुन को बना लिया है, तो मैं इसी प्रकार से सारे गुलाब जामुन को बना लेती हूँ। चलिए अब इन्हें हम फ्राई करते हैं। गुलाब जामुन को फ्राई करते वक्त कोई भी भारी तले वाली कढ़ाई का इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर मैंने तेल को बस एक मिनट के लिए ही गर्म करने के लिए रखा हुआ था। तो इसमें हम एक एक करके गुलाब जामुन को डालेंगे। धीमी आंच पर ही गुलाब जामुन को फ्राई किया जाता है। तो बिना इसे टच किए हुए यहाँ पर मैं वुडन स्पून से तेल को मिक्स कर रही हूँ, या फिर कढ़ाई को केयरफुली उठाकर इसे धीरे धीरे घुमाएंगे, जिसे गुलाब जामुन है ना वो अपने आप ऊपर फ्लोट करेंगे। तो आप इस तरह से भी फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि गुलाब जामुन बहुत ही नरम रहते हैं। तो शुरुआत में ना कलची से इसे पलटने की कोशिश मत करें, क्योंकि ये टूटने के चांसेस रहते हैं। तेल को स्टर करते रहना है ताकि ये अपने आप फ्लोट होते रहे। तो जब तक हमारी गुलाब जामुन का कलर है ना वो गोल्डन ब्राउन कलर नहीं होता है, तब तक इसे हमें धीमी आंच पर रहते ही फ्राई करने देना है। तो गाइज़ यहाँ पर देख सकते हैं इनका कलर बहुत ही सुंदर दिख रहा है, ये बहुत अच्छे से फ्राई हुए हैं। तो इन्हें मैं निकाल लेती हूँ और इसे हम प्लेट में रखेंगे। सारे गुलाब जामुन को हम एक साथ ही चाशनी में डालने वाले हैं। तो यहाँ पर चाशनी थोड़ी ठंडी हुई थी, जिसे मैंने फिर से चूल्हे पर रख दिया है। ये गर्म हुई है तो चूल्हे को बंद करते हैं। तो अब सारे गुलाब जामुन हैं उन्हें हम डालेंगे इसमें। चाशनी और गुलाब जामुन दोनों भी गर्म होने बहुत ज़रूरी है, तभी गुलाब जामुन के अंदर तक चाशनी जाती है। गुलाब जामुन को चाशनी में डालते ही वो थोड़े फूल गए हैं, मतलब ये अच्छे से बने हैं। तो इसे हमें ढक कर चार पाँच घंटे के लिए रेस्ट करने देना है। तो गाइज़ यहाँ पर पाँच घंटे के बाद मैंने ना इन्हें सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। और एक बात, गुलाब जामुन का जो ब्राउन कलर रहता है ना वो अपने आप चाशनी में आता है, जिससे चाशनी का कलर है वो भी थोड़ा चेंज होगा। तो बहुत ही डिलीशियस बने हैं ये गुलाब जामुन। तो एक गुलाब जामुन को कट करके दिखाती हूँ कि कैसे बने हैं अंदर से। आसानी से कट हो रहा है, तो मतलब गुलाब जामुन एकदम से सॉफ्ट है, बिल्कुल रबर जैसा या फिर ड्राई नहीं बना है। और एक दूसरी बात यह है कि इसके अंदर जाली बनी हुई है और ये अंदर से बहुत ही जूसी है। तो मैं इसे खा के बताती हूँ इनका स्वाद कैसा है।
तो गाइस बिल्कुल मिठाई के शॉप में जैसे मिलते हैं ना, वैसे ही गुलाब जामुन बने हैं। अगर आप घर पर गुलाब जामुन बनाना चाहते हैं तो मैंने बताए हुए तरीके से ज़रूर ट्राई करें। विदाउट फेल गुलाब जामुन की रेसिपी है। आशा करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशंस को ऑन करें।